अपने साथ एक bad experience होने के बाद एक doctor new building में move होती है पर यह building उससे भी जादा दर्दनाग होगी Hello friends, आज मैं आपको The Resident यह 2011 की एक thriller Hollywood movie explain करने वाला हो यह movie हमेशा आपको आपके seat के age पर रखती है तो अंताग इस वीडियो को ज़रूर देखेगा स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करता हो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो ब्लीज लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीज़ेगा अब इनाग से जरी के explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारी main character जिसका नाम है जूलेट है हमसे introduce होती है एक डॉक्टर है होस्पिटल की ER department में काम करती है इसका मतलब एक कोई भी emergency जैसी के accidents वगिरा यह सब उसे treat करने पढ़ते है आज राद घराग कर उसने सोने की कोशिश की पर उस सो नहीं पा रही थी अभी recently उसके साथ कुछ हुआ है जिसके वारे में हमें movie में आगे बता चलेगा अलग-अलग apartments उसने टूंडे पर यह New York है यहाँ अपर space की बहुत सारी कमी है और उसके budget में उसे सही से apartment मिल नहीं रही थी finally एक जगा से उसे call आया यह वो देखने के लिए कि वह हमारा और एक main character जिसके में मैक्स यह renovation कर रहा था actually इस पूरी building का owner वही है जूलेट ने घर देखा तो बहुत ही बड़ा था तो उसे लगता है कि यह afford नहीं कर पाएगी पर इसका rate बहुत ही कम है मैक्स से बुछती है कि इतना कम क्यों मैक्स ने कहा कि यहाँ बहुत हीट होती है इस building का structure उस type का है building के नीचे से underground trains भी जाती है इस वज़े से सब कुछ building वाइबरेट कर सकती है पूरी building का renovation चल रहा था तो थोड़े दिनों के लिए तकलिफ हो सकती है जुलेट मैक्स से कहती है कि मैं ER की डॉक्टर हो जब भी उस होती है तो बहुत ही deep sleep लेती है उसे कोई भी problem नहीं होगा यह apartment उसने finalize कर दी जुलेट का सामानवगरा move करने में मैक्स उसके help करता है move करते वाग जुलेट मैक्स के grandfather से मिली यह बहुत ही creepy type थे वो उसे बुछते हैं क्या तुमारे पास कोई pets है यहाँ पर कोई भी pets allowed नहीं जुलेट कहती की नहीं जुलेट की पास कोई भी pet नहीं था grandfather को ज़्यादा आवाज भी अच्छी नहीं लगते तो वो भी जुलेट नहीं करेगी इस अजीब सी मिटिंग के पाथ जुलेट इस घर में मूँ हो गई रात में अपार्मेंट में उसे बहुत ही अजीब लगता है जैसे कि उस पर कोई नज़र रख रहा है यह उसका न्यू अपार्मेंट है तो शायद इसी वज़े से लग रहा है यह सोच कर वो इसे इग्नोर कर देती है अगली दिन जब वो घर आई तो उसके डोर के सामने कुछ गिफ्ट रखे हुए थे इसे लगा कि गिफ्ट मैक्स ने दिये है नेक्सिन में जब वो फिर से काम पर थी तो उसके फ्रेंड उसे बहाँ चलने के लिए इन्वाइट कर दिया जूलेट ने इसके लिए मना कर दिया उसके फ्रेंड उसे समझाती है जो उसने तुमें दोका दिया इस वज़े से तुम इतना डिस्टरब होने की ज़रुद नहीं है इसका मतलब है जूलेट के रोमियों ने उसे धोका दिया था धोका होने के बाद जूलेट खुद पर ही शक करती है उसे लगता है कि उसके लिए इनव नहीं थी उसके फ्रेंड ने कहा कि ओ घटी आदमी था तुमें उसके बारे में इतना सोचने की जरुद नहीं तुमें अब मूव आउन करना चाहिए जूलेट जब घर पर आई तो मैक से मिलती है गिफ्ट देने के लिए उसने मैक से को थैंक्यू कहा मैक से कहता है कि मैंने तुमें किफ्ट नहीं दिये यह एक्च्वल में ग्रैंटपा ने दिये हुए थे जूलेट फिर ग्रैंटपा को थैंक्यू कहने के लिए की ग्रैंटपा अकेले पड़ जाते है तो जूलेट की कमपनी चाहते थे वह जूलेट कहती है कि मैं ज़रा बीजी हूँ और वहाँ से चली की अपनी फ्रेंड की बात मान कर एक दिन जूलेट उसके साथ आर्ट गैलरी में गई हुई थी वही पर वो मैक्स से टक रहे जूलेट मैक्स से यह दिया कि हम घर तक वॉक कर सकते है मैक्स को भी उसके साथ होना अच्छा रखता है इन दोनों ने फिर चलते चलते अलग-अलग चीज़ों के बार में बात किये एक्चुली जूलेट के पैरंट्स ट्रॉक एडिक्ट थे ऐसे ही कंडिशन में उसने एजूकेशन लिया और वो डॉक्टर बनी मैक्स और जूलेट ही एक दूसरे से अच्छे खुल मिल रहे थे ये सब जूलेट के एक्स ने देख लिया उसका नाम है जैक घर आने पर जूलेट मैक्स को किस करने लग गई मैक्स जरा दूर हो जाता है जूलेट को इमेरस लगा कहती है ये शायद बुरा आड़ा है वो एक टेनेंट है और ओनर के साथ अगर उसने कोई भी रिलेशनशिप रखी और कुछ गड़बड होके तो उसे घर छोड़ना पड़ेगा रात में जूलेट जब बात ले रही थे तो बात में ही एक होल है उस होल से उसे कोई देख रहा था उसे मैंसुस हुआ खिड़की के पास कोई है उसने चेक किया तो खिड़की खुली थी पर वहाँ कोई भी नहीं था नेक्स दे मैंस जूलेट को कॉल करता है कहता है कल हमारे बीच दरा ओकोर्ड हो गया आज मैं तुमारे लिए टिनर बनाता हू यह जूलेट को अच्छा लगता है डिनर पर जूलेट मैंक्स कहती है कि तुमारी वज़े से इस बिल्डिंग में मुझे घर की तरह लग रहा है रसने से बोचा कि आज तक तुमारी शादी क्यों नहीं हुई मैंक्स कहता है मैरी कभी सिरियस रिलेशनशिप थी ही नहीं वो हमेशा इस बिल्डिंग का खैल रखता है बाद में अपनी ग्रैंट फादर का उससे कोई समझ सके ऐसा कोई कभी मिला नहीं इनका डिनर खतम होने के बाद यह फेस से नज़दी का रहे थे पर जुलिट कहती है कि एक बाद आइड़ा है दोर बन करने के बाद फिर से ओबन करकर वो बाहर आ जाती है मैंक्स भी उसका ही वेट कर रहा था यह दोना अंदर जाकर इंटिमेट होने लग जाते है बेड में अचाना जुलिट को ज़रा अंगमर्डेबल लगने लग गया वो कहती है मैं हमेशा से मेरे एक्स के साथ ही थी मुझे सिर्फ उसी के आदत है यह सब करना उसके लिए बहुत ही हार्ट है मैंक्स भी सब कुछ समझ गया और यहाँ से चला जाता है अब इसके बाद हमें मैंक्स के बारे हम पता चलता है वो जुलिट को बहुत ही पहले से जानता था एक दिन जब वो अपनी ग्रैनफादर को लेकर हॉस्पिटल में गया था तो वही पर उसने जुलिट को देखा जुलिट उसे बहुत अच्छी लगी थी उसने नोटिस बोट पर देखा कि जुलिट को एक अपार्मेंट चाहिए इसी वज़े से उसने खुच से कौल किया था उससे देखने के बाद हमेशा उस पर वो नज़र रख रहा था ये बिल्डिंग भी बहुत ही पुरानी और अजी बिल्डिंग है मैक्स एक्चुल में वॉल्स के पीछे से जुलिट की पूरे घर को देख सकता है हमने प्रिवियस सीन में देखा जुलिट को बात लेता हुआ वो ये देख रहा था ये और कोई नी तो मैक्स है जुलिट को हमेशा लगता है कि उसके घर में कोई ना कोई है तो actual में, Max ही उसके घर में घुसाता है जब वो सो रही होती है तो उसका नजर रखता है अल्ली दिन Max जब grandpa को medicine दे रहा था तो grandpa गहते हैं, मुझे तुम्हारा सब कुछ पता है, तुम भी तुम्हारे father की तरह एक pervert हो वो एक वीक आदमी थे तुम्हारी मदर बहुत ही ब्यूटिफुल थी पर उसका डिसीजन गलत निकला तुम भी तुम्हारी फादर की तरह ही वीक निकले इस कन्वेसेशन से में पता चलता है यह मैक्स जो जुलियट के साथ अब कर रहा है यही चीज उसने और भी लड़कियों के साथ की है उसके ग्रैंड वादर इसके लिए उसे हेट करते है शायद मैक्स के फादर भी इसी तरह की की चीज़े करते थे मैक्स को इन सब बातों से बहुत तकलिफ होती है अगली दिन उसने जुलियट का फिर से पीछा किया वाइन शॉब में उसे टकरा कर प्रिटेंड करता है कि उनका मिलना सिर्फ एक कोइंसिडन्स है जुलियट मैक्स से कल रात के लिए सौरी कहते है उसने का कि हमारी बीच रिलेशन्शिप होना एक गलत आईड़ा है मैक्स भी उसके सामने मान जाता है पर उसे इतने आसनी से छोड़ने नहीं वाला आज रात जब जुलियट सो रही थी तो मैक्स उसके रूम में आकर उसे किस करता है जुलियट थोड़ी देर में नीन से उट गई उसने कीचन में जाकर देखा तो नोटिस करती है कि वा हॉलो स्पेस है अगली दिन उसने मैक्स को इसके बारे में बताया यहाँ पर वाइन वगिरा रखने के लिए एक स्टा रूम था एक्चुल में इस रूम से होकर मैक्स उसके घर में खुश सकता था जुलियट को अभी भी इसके बारे में पता नहीं इस रूम का काम करने के लिए मैक्स पूरा दिन इसी घर में रुका जुलियट की अलग-अलग चीज़ें यूज करता है अबने आपको प्लीज कर रहा था जुलियट को उसका एक्स बॉइफरेंड जैक एक बहुत दिनों से मनाने की कोशिश कर रहा है आज उसे फिर से मैसेश करता है तो जुलियट उसे आज मिलने के लिए रेडी थी उनके लिए वो डिनर बनाने वाली है तो सब को सामान लेकर घर पर आए मैस का काम अब खतम हो चुगा था वो कहता है मैं तुम्हें डिनर बनाने के लिए हेल्प कर सकता हो जुलियट इसे मना कर देती है मैस ने कहा कि हमारे बीचल क्या रहा है मुझे समझ में ने आ रहा हम दोनों के रिलेशनशिप के शुरुवात यह तुमने की थी जुलियट उसे कहती है कि मैंने तुम्हें कहा कि हम दोनों को डेट करना अच्छा एड़ा नहीं मैस कहता है अगर तुम मुझे छोड़ने वाली थी तुम्हें स्टार्ट ही नहीं करना चाहिए था इसके बाद वो यहां से चला गया जुलियट का जब ध्यान नहीं था तो मैक्स फिर से अपार्मेंट में पहुच गया था उसके सब मोबाइल वगरा सब कुछ उसने चेक किया उसे जैक के बारे में पता चला वो अपार्मेंट में था तब ही जैक वहां पहुच जाता है जैक के पास एक छोटा सा डॉग है डॉग ने घर में मैक्स को देखा और वो बाग करने लगता है मैक्स जल्दी से यहां से भाग कया जैक ने जुलियट से सौरी कहा वो कहता है तुम्हारे बिना में बरबाद हो चुका हूँ उसे बहुती जादा मिस करता है जुलियट भी उसे कहती है कि मैं किसी के और के साथ नहीं हो सकती यह दोनों फेर एक दुसरे के साथ इंडिमेट हो जाते है जैक को मौर्निंग में जल्दी उड़ना था तो घर चला गया जुलियट जारा वाइन लेती है उसके बाद वो बेहोश होकर सो गई एक्च्वल में हमेशा से मैं जुलियट की वाइन में ट्रग मिलाता है इसी वज़े से वो कभी भी रात में उठती नहीं उसके पास आकर उस पर नजर रख सकता है उसके साथ जो चाहे वो कर सकता है हर रात बेहोश होने की वज़े से जुलियट जारा लेट उटती थी उसके स्लिप भी कम्प्लीट नहीं होती थी तो इस बात से वो डिस्टरब हो गई उसे रखता है कि उसके अपार्मेंट में कुछ ना कुछ तो गटबड है उसने फिर अपने पूरे अपार्मेंट में हीड़न सीकुरिटी कैमेर्स लगा दिया अगर अपार्मेंट में कुछ भी मू होता है तो इसे नोटिफिकेशन आएगी इस cameras में night vision भी है याने कि अंधेरे में में उसे सब कुछ दिखेगा इन cameras के वारे में Max को कुछ भी पता नहीं था Max अपने grandfather का खैल रखते हो तंग आ गया था तो एक दिन drug का overdose करकर उन्हें हो मार डालता है जुलेट और जैक ये regularly एक दूसरे से मिलने लग गए थे तो ये सब देखकर Max बहुत ज़्यादा jealous हो गया Max जैक का पीछा करता है उसने सीडियो से उसे नीचे किरा दिया आज राद Max फेसे जुलेट के पास आया उसके साथ इंडिमेट हो रहा था तभी जुलेट की आग खुल जाती है वो इस बार उसे सीरीन से ड्रग कर देता है अगली सुबा जुलेट फेसे लेट हो चुकी थी उसने बेडरूम में सीरीन की उपर का कवर नोटिस किया उसे शक आता है वो अपना बलर्ड और यूरिन सैंपल होस्पिटल में जेक करने के लिए देती है यहापर उसे पता जल गया कि उसे कोई ड्रग करता है जैक आज उसके अपार्मेट में जाने वाला था तो जुलेट उसे कॉल करती है कहती है इबलीज वहाँ जाना मत पर जैक ने इसे पिक अप नहीं किया वो अपार्मेट में सब चीज़े देख रहा था तभी उसे एक रस्ता मिल गया यह वही वे है जहाँ से मैक्स जुलेट के अपार्मेट में इंटर होता है जैक जब यह सब देख रहा था तो मैक्स उसके पीछे ही था अब इसके बाद क्या हुआ यह हमें आगे पता चलेगा जुलेट जैक को ढूंड़ते हुए जल्दी से अपने अपार्मेट में आ गई फिर वो कल रात का स्युक्यूरिटी फुटेज अपने कॉम्पीटर पर चेक करती है उसने देखा यह मैक्स ने उसका कलरात रेप किया था वो बहुत ज़ादा डिस्टरब हो गई तब ही मैक्स घर में इंटर हो गया उसके सामने दिखा नहीं सकती कि उसे सब कुछ पता चल गया है वो सावदान हो गई मैक्स को दिखाना नहीं चाहाती थी उसे सब कुछ पता है मैक्स ने फेस से जुलिएट के लिए वाइन लाई है इस बार वो खुद भी इस वाइन को पी रहा था जुलिएट डिस्टब दिख रही थी तो उसे वो पूछ लेता है जुलिएट कहती है आज कल मेरी नीन अच्छे से हो नहीं रही जुलिएट उठकर फोन लगाने की कोशिश करती है पर मैक्स उसे फोन ले लेता है जुलिएट के हाथ में चाको था इससे उसने मैक्स पर वार किया वो जल्दी से हाथ से भागने की कोशिश करती है पर मैक्स ने पूरे घर को लॉक कर दिया था ड्रक की वज़े से उसे नीन ना है इसलिए उसने अलग-अलग गोलिया ली मैक्स फिसे घर के अंदर आ गया उसे बेड के पास पकड लेता है जुलेट जल्दी से उसे मार कर बात्रूम में छुप जाती है पात्रूम के मिरर से भी कुछ आवाज आ रही थी एक्चुली मिरर के पीछे मैक्स सब कुछ देख सकता था मिरर तोड़कर जुलेट को अंदर खिज लेता है जुलेट मिरर के इकास से मैक्स पर वार करती है इन टनल्स में से वो भाग रही थी मैंस कहता है तुम्हें हैं से नहीं वाग सकती है यहां से कोई भी नहीं वाग सकता जुलियट ने आसपास सारे चीज़े देखी तुसे इन नेल पंचर मिल गया मैक्स उसे कही भी नहीं दिखता मैक्स उसे पगड़ कर नीचे किरा देता है वो जब उसके पास आया तो जुलिएट ने नेल्स उसके बॉड़ी में पंच करती है वो बहुत ही ज़ादा हर्ट हो जुका था पर फिर भी उसका पीछा करता है जुलिएट भागते बागते एक स्टोर रूम में आ गई थी वही पर वो जैक की बॉड़ी पाती है जैक ने जब मैक्स का वेट होंडा था तब मैक्स ने उसे मार डाला मैक्स फिर से जुलिएट के पास बहुच गया था इस बार बहुत सारे वार करकर जुलिएट फाइनल उसे मार डालती है इसे के साथ इस मुवी का एंट हो गया दिखने में लोग कितने भी नॉर्मल लगे पर उसके अंदर क्याल चल रहा है ये कोई भी पता नहीं सकता सावधान रहे सतरक रहे फिर से मिलेंगे Crime Patrol के और एक एपिसोड में तो आज का वीडियो हम यही खतम करते हैं अगर आपको वीडियो चल लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुविज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा बेल नोटिवेशन आएक उन्दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुव के साथ तब तक लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखे